नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। Awesome collectives में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि होलिका की अग्नि को अर्पित करें ये सात चीज़ें, सुख समृद्धि का मिलेगा वरदान। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें, ताकि इसी प्रकार की रोचक जानकारियाँ आपको समय से मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में Holi के साथ Holika Dahan का बड़ा महत्व है। हर साल फागुन मास की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन मनाया जाता है और अगले दिन रंगों की Holi खेली जाती है। होलिका दहन की रात्रि में गोबर के उपले और लकड़ियों को डालकर परिक्रमा की जाती है और फिर होलिका की अग्नि जलाई जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल फागुन मास की पूर्णिमा तिथि की शुरुआत चौबीस मार्च को सुबह बारह बजकर चौबीस मिनट पर हो रही है और अगले दिन यानी पच्चीस मार्च दो हज़ार चौबीस को दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए चौबीस मार्च की मध्य रात्रि को होलिका दहन किया जाएगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार होलिका दहन के दौरान अग्नि को कुछ चीज़ों को अर्पित करना बेहद शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इससे जीवन में सुख समृद्धि और खुशियां आती हैं। होलिका दहन के दौरान होलिका की ग्यारह बार परिक्रमा की जाती है और आख आखिर में सूखा नारियल, पान और सुपारी अर्पित कर सकते हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से धन से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिलता है और जीवन में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। कहा जाता है कि होलिका में जौ का आटा अर्पित करने से गृह क्लेश से मुक्ति मिलती है और पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहती है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।